यहाँ प्रेपोजिशन है आपका बिसाइड और besides. देखिए दोनों में केवल स्पेलिंग का डिफरेंस है, यहाँ पर एस लगा है, यहाँ पर एस नहीं लगा है, है ना।
हाँ
अब दोनों में डिफरेंस क्या होता है समझे, पहले इसे समझते हैं। तो यहाँ पर देखो बिसाइड जो है ना, बिसाइड का यूज आपको करना है के बगल में के सेंस में, है।
के बगल।
जब किसकी बात हो, के बगल की बात हो, तो वहां बिसाइड का यूज करना है ना, के बगल में की बात हो।
के बगल। हाँ।
और besides का यूज वहां करना जहां पर के अतिरिक्त की बात हो,
के अतिरिक्त।
के अतिरिक्त की बात हो। के अतिरिक्त का मतलब एक्स्ट्रा है ना, it means हुआ एक्स्ट्रा, है ना।
एक्स्ट्रा। हाँ।
बस इतना याद रखना है। जैसे देखो अगर मैं कहूं कि, अ, राजू जो है ना मेरे बगल में खड़ा था, देखो मैं कहता हूं राजू मेरे बगल में खड़ा था, तो अभी इसकी इंग्लिश क्या हो जाएगी, Raju was standing, Raju was standing, यहां तक हो गया, राजू खड़ा था।
हाँ beside. Raju. Ra, was beside standing
अब देखो मेरे बगल में, तो बगल की इंग्लिश क्या है यूज करनी है, beside, तो यहां पर क्या हो गया, beside to me.
beside beside to me.
अरे गलत हो गया, बिसाइड के साथ टू नहीं लगेगा, बिसाइड मी, ये गलती मत करना, ठीक है, बिसाइड मी होगा। अच्छा समझ में आया?
हाँ।
हाँ, राजू मेरे बगल में खड़ा था, तो Raju was standing beside me.
Raju was standing beside me.
Clear है, समझे? अब जैसे मैं कहूं कि जो रानी है ना वो गाने के अतिरिक्त नाचती भी है, इसका मतलब क्या है, दो दो काम करती है ना। देखो रानी गाने के अतिरिक्त, गाने के अतिरिक्त, अतिरिक्त नाचती भी है,
रानी गाने के साथ अतिरिक्त नाचती भी है।
नाचती भी है। अभी इसकी इंग्लिश, इसका मतलब रानी दोनों काम करती है, तो क्या हो जाएगा, रानी डांस, है ना, रानी डांस, ठीक।
भी है। रानी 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 सिंग रानी डांस
अब देखो के अतिरिक्त के लिए किसका यूज करना है, besides, तो Rani dance besides singing.
beside beside Singing
Clear है? तो रानी जो है गाने के अतिरिक्त नाचते भी है, समझ में आया?
वो नाचती भी
अच्छा यहां पर एक चीज और देखो, के बगल में के लिए किसका यूज करना है, बिसाइड का यूज करना है, ठीक।
बिसाइड हाँ।
लेकिन के बगल में इसके लिए, क्लियर है, आप बिसाइड का तो यूज कर ही सकते हो, लेकिन इसके साथ में नेक्स्ट टू का भी यूज कर सकते हो, नेक्स्ट टू का यूज कर सकते हो, या, अ, जो है आप एडजेसेंट का यूज कर सकते हो, एडजेसेंट, इसे क्या बोलेंगे?
नेक्स्ट टू Adjacent.
Adjacent. या जो है आप बाई का भी यूज कर सकते हैं। देखो के बगल में, इसके लिए चार चार इंग्लिश है।
By. Beside. Next to.
clear है, समझिए? जैसे इसका मतलब राजू मेरे बगल में खड़ा था, इसको मैं चार तरीके से बना सकता हूँ।
Raju हाँ, Raju was stand.
एक तो हो गया Rao, Raju was standing beside me, और दूसरा मैं क्या कर सकता हूँ, Raju was standing next to me, beside तो हो गया है, नेक्स्ट टू मी, दो तरीका हो गया।
Raju was standing beside me. Raju was standing next to me. Me.
तीसरा और मैं कैसे बना सकता हूँ, Raju was,
Raju was standing
Raju was standing adjacent, क्या बोलेंगे, adjacent,
at adjacent adjacent by sorry me
adjacent me, adjacent के साथ, के साथ में टू नहीं लगाते हैं ना, इतना समझे।
me Ra- Raju by Raju was was standing by me.
अच्छा, और क्या बोल सकते हैं, Raju was standing by me. Clear है? अच्छा, समझ में आया इतना? लेकिन यहां पर एक कंडीशन है, बाई का अगर फिजिकल टच में है, अगर वो टच में है, क्लियर है, तो समझ लो बाई होगा।
हाँ
जैसे अभी मैं कहूं कि दिव्य तुम्हारे बगल में बैठा है, तो देखो दिव्य तुमसे टच में है, तो यहां पर मैं बाई लगा सकता हूं, है ना। बाई का यूज वहां पर्सनली होता है जहां टच में हो। क्लियर है? जब टच में ना हो तो उसके लिए कौन, एडजेसेंट, नेक्स्ट टू या beside, किसी का भी यूज कर सकते हैं।
adjacent next to beside.
समझ में आया?
By के लिए रूल है
हाँ, बाई के लिए वहां बाई लगेगा जहां टच की बात होती है। क्लियर है? अच्छा, समझ में आया? हम्म, एक बनाओगी फिर?
हाँ
चलो ठीक, मैं पढ़ाने वाला काम करता हूँ ना, लेकिन मैं पढ़ाने के अतिरिक्त खाना भी बनाता हूँ। इसकी इंग्लिश क्या होगी? चलो एक मिनट मैं लिख देता हूँ। सबसे पहले टेंस पहचानो, कौन सा टेंस है। मैं पढ़ाने के अतिरिक्त, अतिरिक्त खाना भी बनाता हूँ। चलिए इसकी इंग्लिश बताइए।
पास्ट इंडेफिनिट टेंस है बनाता हाँ अच्छा सॉरी
अरे बेटा बनाता हूँ, ध्यान से देखो कौन सा टेंस है,
पास्ट पास्ट वही तो कहा मैंने
प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। पास्ट बोली बेटा, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है ना।
प्रेजेंट
अब प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में क्या होता है, अफर्मेटिव है, तो सिंगुलर सब्जेक्ट रहेगा तो एस आई एस वर्ब में, नहीं तो कुछ नहीं लगेगा। तो यहाँ मैं की इंग्लिश क्या होती है, आई।
आई
आई सिंगुलर है प्लूरल है?
आई प्लूरल है
आई तो प्लूरल है। और बनाना की इंग्लिश, खाना बनाना की इंग्लिश क्या होगी, cook.
cooked Cooking
cook बेटा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में फर्स्ट फॉर्म लगता है ना, तो I cook the food, I cook the food, मैं खाना बनाता हूं।
cook food food
अब किसके अतिरिक्त, पढ़ाने के अतिरिक्त, पढ़ाने के अतिरिक्त। अब पढ़ाने की, अब देखिए के अतिरिक्त के लिए इसका मतलब मैं दोनों काम कर सकता हूं ना, तो यहां क्या करो, besides teaching, Besides teaching.
Beside. Beside teaching Teaching.
Clear है? I cook the food besides teaching.
Teaching.
समझ में आया? बोलो क्लियर है इतना?
हाँ हाँ।
अब मैं कुछ सेंटेंस ऐसे और ले बताऊंगा, तुम लोग को ध्यान से सुनना है और देखना है। क्लियर है? देखो यहाँ पर मैं कह दूं, वह लड़की जो तुम्हारे बगल में बैठी है ना, मेरी दोस्त है।
हाँ।
अब इसकी इंग्लिश क्या हो जाएगी? देखो द गर्ल मतलब वो लड़की जो तुम्हारे बगल में बैठी, हु इज सिटिंग, अब नेक्स्ट टू मी करूं, नेक्स्ट टू यू करें, या जो है बिसाइड यू करें, या एडजेसेंट यू करें, या बाई यू करें, ठीक, इनमें से किसी का भी यूज कर सकते हैं। इज माई फ्रेंड. अच्छा, जाकर उसके पास बैठ जाओ, इसकी इंग्लिश क्या होगी? Go and sit beside him, है ना, या go and sit by him, या बोल सकते हैं go and sit next to him, या go and sit adjacent him.
Go and sit beside him.
मेरा घर स्कूल के बगल में है, इसकी इंग्लिश क्या होगी? My home is beside the school, या एडजेसेंट द स्कूल, या नेक्स्ट टू स्कूल, या बाय द school.
My home is beside the school. By, हाँ, by the school.
अच्छा, मेरा घर उसके घर के बगल में है, इसकी इंग्लिश क्या हो जाएगी?
My My home is next to his home.
My home is next to his home, या बिसाइड हिज होम, या जो है बाय हिज होम, या एडजेसेंट हिज होम।
His home.
क्लियर है? चलो अब सृष्टि आप बताना बेटा। मुझे अंग्रेजी के अतिरिक्त विज्ञान भी पसंद है। देखो मुझे अंग्रेजी के अतिरिक्त विज्ञान भी पसंद है, आई लाइक, ये हो गया मुझे पसंद है, विज्ञान भी, तो I like science, I like science किसके अतिरिक्त?
हाँ। हाँ। Science.
विज्ञान के अतिरिक्त।
विज्ञान।
के अतिरिक्त के लिए किसका यूज करना है? Besides.
Besides.
तो besides, देखो एस मत भूलना, ध्यान देना, besides और इंग्लिश, इंग्लिश के अतिरिक्त था ना, तो besides इंग्लिश।
हाँ।
चलो एक और ले, है ना, वहां मेरे अतिरिक्त कोई नहीं था, तो नो बडी मतलब कोई नहीं, वाज मीन्स था, देयर मीन्स वहां पर, nobody was there besides me.
वहाँ nobody was means था तो वहाँ पर nobody was there besides me.
मैं अंग्रेजी के अतिरिक्त ना दो भाषाएं और बोल सकता हूँ, इसकी इंग्लिश क्या होगी?
I I can speak two language besides English.
I can speak two language besides English. हो जाएगा ना, याद रहेगा।
हाँ।
देखो बिसाइड का यूज करना है के बगल में, लेकिन के बगल की चार इंग्लिश होते हैं, एक तो बिसाइड, एक नेक्स्ट टू, एक एडजेसेंट और एक बाई, और दूसरा besides.
के बगले बाय
तो besides का यूज करना है के अतिरिक्त के सेंस में, जब एक्स्ट्रा बात हो, जैसे वो आ, रानी जो है गाने के अतिरिक्त नाचती भी है, तो रानी डांस besides सिंगिंग, इस तरह से।
के अतिरिक्त।
समझ में आया? क्लियर है दोनों?
हाँ।
ओके।